इस वीडियो में आप statement level trigger के बारे में पढ़िएगा। जैसा कि आप पिछले वीडियोस में पढ़ चुके हैं, trigger दो टाइप्स का हो सकता है। पहला रो लेवल trigger और दूसरा statement level trigger. अभी तक हम लोग रो लेवल trigger ही स्टडी किए हैं पिछले वीडियोस में। चलिए इस वीडियो में हम लोग एक प्रोग्राम बनाते हैं जो statement level trigger का होगा। अभी आप अपने स्क्रीन पे एक प्रोग्राम देख सकते हैं। सबसे पहले चलिए समझते हैं प्रोग्राम करेगा क्या। एक मेरे पास रिक्वायरमेंट है कि हम चाहते हैं कि मेरे किसी टेबल जैसे एम्प्लॉय टेबल पे मंडे को ना ही इंसर्ट हो, ना ही अपडेट हो और ना ही डिलीट हो। मतलब जब भी इंसर्ट, अपडेट और डिलीट ऑपरेशन एम्प्लॉय टेबल पे मंडे को हो रहा है वो रिस्ट्रिक्ट हो जाए, वो हो नहीं। और यदि मंडे है तो लिखे can not use table on Monday, ये मैसेज एरर मैसेज आए। आप यहाँ पे एक अलग तरह का एरर मैसेज देखिएगा, रेज एप्लीकेशन एरर, और यहाँ पे एक एरर कोड है और फिर एरर मैसेज है। ये रेज एप्लीकेशन एरर मैसेज जो होता है ये कस्टम मैसेज हैंडलर होता है। यदि किसी प्रोग्राम के किसी सिचुएशन में हम चाहते हैं वहाँ पे कोई सर्टेन कंडीशन यदि फुलफिल ना हो तो वहाँ पे एक एरर रेज हो और वो कस्टम एरर रेज हो, तो ये एरर नंबर है। ये बेसिकली हम लोग 20101 यानी 20,000 से ज़्यादा कोई भी चीज़ हम लोग यहाँ पे एरर कस्टम एरर का एरर कोड हम लोग दे सकते हैं। अब चलिए हम लोग ऊपर से इस प्रोग्राम को समझते हैं। क्रिएट और रिप्लेस trigger, यानी इन केस ये trigger नहीं है तो बन जाएगा, यदि है तो रिप्लेस हो जाएगा। और trigger का नाम होगा हॉलीडे। और ये trigger क्या करेगा तो बिफोर इंसर्ट, अपडेट और डिलीट ऑन एम्प्लॉई, यानी ये trigger में जो भी लिखा हुआ है बिगिन में, ये before insert update delete command जब एग्जीक्यूट करेगा उसके जस्ट पहले ये एग्जीक्यूट करेगा ये trigger पूरा। इसमें बिगिन में करेगा क्या, इफ सबसे पहले यहाँ पे देखिए इस चीज़ को हम जो सिलेक्ट कर रहे हैं अभी, इसको समझना जरूरी है। टू कैर और ब्रैकेट के अंदर में सिस डेट कॉमा डे, यहाँ पे ध्यान दीजिए हमेशा टू कैर का यूज करके हम लोग सिस्टम डेट का डे देख रहे हैं और देख रहे हैं क्या वो मंडे है। यहाँ टू कैर कर रहे हैं और यहाँ पे सिस्टम डेट दे रहे हैं, सिस डेट मतलब सिस्टम का जो डेट है। यहाँ कैपिटल डी और स्मॉल ए और वाई लिखे हैं, इसका मतलब जो हम लोग यहाँ पे मंडे देंगे इसमें भी उसी फॉर्म में होना चाहिए। पहला लेटर जो है वो कैपिटल होना चाहिए, बाकी सब स्मॉल। यहाँ यदि हम लोग सब कैपिटल देते हैं तो यहाँ पे भी सब कैपिटल होना चाहिए, यहाँ सब स्मॉल देते हैं यहाँ भी सब स्मॉल होना चाहिए, ये हमेशा मैनेज कीजिएगा। तो ये टू कैर क्या करेगा, सिस्टम डेट का डे इससे मैच कराएगा और ये आर्ट रिम वाइट स्पेस वगैरह जो होता है वो रिमूव कर देता है इससे। ये टू कैर जो ब्रैकेट है इसमें यदि इन केस कोई वाइट स्पेस यदि एंड में या कहीं आता है उसको ये रिमूव कर देगा, ट्रिम कर देगा।
और इफ़ सिस्टम डेट यदि मंडे है तो एप्लीकेशन एरर एक रेज होगा, एरर कोड होगा 20101 और मैसेज आएगा can not use table on Monday. Unfortunately आज हम ये मंडे इसमें दिए हैं इसलिए क्योंकि मेरे सिस्टम डेट में आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं मंडे सितंबर 29 2014 यहाँ शो कर रहा है। यदि हम इस यहाँ पे इस एप्लीकेशन को रन करेंगे, जैसे चलिए सबसे पहले इस trigger को बनाते हैं। इसके लिए लिखेंगे हम लोग स्टार्ट जी ड्राइव के अंदर में oracle नाम के फोल्डर के अंदर में statement level trigger dot SQL और आप देख सकते हैं trigger क्रिएटेड। और जैसा कि ये trigger यहाँ पे जो एम्प्लॉय टेबल है इस पे रन करेगा, इसलिए चलिए एम्प्लॉय टेबल में कुछ ऑपरेशन ऐसा करते हैं। पहले देखते हैं एम्प्लॉय टेबल में क्या है, सिलेक्ट स्टिक्स फ्रॉम एम्प्लॉय। और आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा एम्प्लॉय आ रहा है, यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी है, ई नेम है, डी आई डी है, डीपीटी नेम है और लोकेशन है। चलिए जिसका एम्प्लॉय आईडी 1 है, नेम निशा है, इनका धनबाद जो लोकेशन है उसको बोकारो करते हैं। इसके लिए हम लोग को निश्चित है अपडेट करना पड़ेगा। अपडेट के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट भी रिस्ट्रिक्टेड है मंडे को, तो यहाँ पे हम लोग अपडेट कमांड करते हैं। अपडेट क्या, employee table set location equals, यहाँ पे हम देते हैं Bokaro where E I D equal to 1 और इंटर कर रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं एरर देखिए, can not use table on Monday, और यहाँ पे देख सकते हैं error during execution of trigger, यानी trigger से ये एरर आ रहा है और एरर का मैसेज क्या है, can not use table on Monday. यहाँ नोटिस कीजिए O R A oracle error 20101, ये वही एरर कोड है जो हम लोग यहाँ पे स्पेसिफाई किए थे। तो ये जो आप अभी trigger दे रहे हैं, देख रहे हैं, ये statement level trigger है, क्योंकि इसमें कोई यहाँ पे रॉ लेवल एग्जीक्यूशन नहीं हो रहा है, यानी यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ है कि फॉर ईच रॉ ये काम करना है। और अब चलिए हम लोग इस मंडे को हम लोग कर देते हैं संडे, जो कि आज नहीं है, और संडे को यहाँ भी कॉपी कर देते हैं ताकि मैसेज भी फ्रेंडली आए। और अभी हम लोग इसको रन करते हैं इस फाइल को फिर से, ताकि trigger जो है वो अपडेट हो जाए। और आप देख सकते हैं trigger फिर से अपडेट हो गया। और अभी हम यदि अपडेट कमांड एग्जीक्यूट करेंगे और आप देख सकते हैं वन रो अपडेटेड यहाँ पे हो गया, काम कर रहा है, क्योंकि ये कंडीशन मैच नहीं किया और आज संडे नहीं है इसलिए ये एरर कोड भी नहीं देखे और अपडेट कमांड सक्सेस हो गया। उम्मीद करते हैं इस वीडियो में आप statement level trigger बनाना सीख गए होंगे। Thank you.